बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका दोस्तों commerce nation के इस ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पर। मेरा नाम है आबिद और आपके सामने एक आज ऐसा छोटा टॉपिक लेकर के आया हूं, छोटा टॉपिक और बहुत सारे बच्चों को ये हार्ड भी लगता है, लेकिन मैं आपको बता दूं ये हार्ड वैसे है नहीं। बात कर रहा हूं हिडन GOODWILL की। आपको पता होगा कि जब भी अपन admission of admission of a partner का चैप्टर पढ़ते हैं और जब भी कोई पार्टनर आ रहा होता है तो उसको GOODWILL के अमाउंट लेकर के आनी होती है, और वो जो GOODWILL का अमाउंट लेकर के आता है बेसिकली उसका जो कैलकुलेशन होता है वो अपन फर्म्स के GOODWILL के हिसाब से करते हैं, उसके बेसिस पे करते हैं। तो अपने को बेसिकली फर्म का GOODWILL पता होना चाहिए, लेकिन कई बार जब फर्म का GOODWILL दिया ही नहीं होता तो अपन उस केस में कैसे करेंगे। आपको पता होगा कि जो अपन फर्म का जो कैलकुलेशन करते हैं ना फर्म के GOODWILL का, वो आपका कुछ एक मेथड होता है, बहुत सारे मेथड अपने को फॉलो करते हुए मिलते हैं, जैसे कि हमारा एवरेज प्रॉफिट होता है, ठीक है, एवरेज प्रॉफिट होता है, राइट, फिर सुपर प्रॉफिट मेथड होता है, सुपर प्रॉफिट मेथड होता है। तो जब इनके हिसाब से जब ये केस दिया ही ना हो उस केस में कैलकुलेशन कैसे करेंगे। और ये तो मस्ट है कि जब भी हमारा नया वाला पार्टनर आएगा वो GOODWILL के अमाउंट लेकर के ही आएगा, तो उस केस में कैसे करेंगे, बेसिकली क्या क्या मसला होगा। तो बेसिकली उसी को बात करेंगे कि कैसे उस समय हिडन GOODWILL को कैलकुलेट किया जाता है, ठीक है। तो बिना किसी देरी के साथ आज का ये जो छोटा सा वीडियो उसको शुरू करते हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूं कि सबसे पहले हिडन GOODWILL क्या होता है उसका मतलब समझ लो। देखो हिडन GOODWILL क्या होता है इसका मतलब यहां से समझ लेना। देखो क्या लिखा है कि hidden goodwill is the means the value of goodwill that is not specified at the time of admission of a partner. यानी कि जब भी छिपी हुई ख्याति का अर्थ अर्थ है, ठीक है, छिपी हुई ख्याति का अर्थ है कि वह वह मूल्य जो साझेदार के प्रवेश के समय निर्दिष्ट नहीं किया गया है। यानी जब भी साझेदार आ रहा होता है, जब भी कोई नया पार्टनर आ रहा होता है, तो जब हिडन को GOODWILL बता, मतलब हमारा जो GOODWILL है उसका मूल्य नहीं बताया गया है, वही बेसिकली हिडन GOODWILL होता है। यदि नए साझेदार, ठीक है, if the new partner requires to bring the share of goodwill then in the case we have to calculate value of the firm's goodwill. यानी कि यदि नए साझेदार को ख्याति का हिस्सा लाना है, उसको लाना ही पड़ेगा, लाना है क्या, यदि क्या होता है लेकर के आना ही पड़ेगा, हिस्सा लाना है, तो इस इस स्थिति में हमें फर्म की ख्याति का मूल्य का गणना करनी होगी, गणना करना होगा, राइट, पता करना होगा कि कितना बेसिकली वैल्यू है भाई, तभी तो अपन पता लगा पाएंगे। अगर तो अगर अपन पता ही नहीं लगा पाएंगे तो ये कैसे पता लगेगा। अगर अपन फर्म के GOODWILL का पता नहीं लगा पाए तो अपन इस बात का कैसे पता लगाएंगे कि जो नया वाला पार्टनर GOODWILL लेकर के आएगा वो कितना लेकर के आएगा, क्योंकि ये तो जरूरी है, ठीक है। तो डिफरेंस तो अपन कैसे पता लगाएंगे, तो देखो डिफरेंस बिटवीन, देखो ध्यान से समझना, difference between the capitalised value of the firm, capitalised value of the firm in the sense वैल्यू, किसकी वैल्यू, हमारे जो पार्टनर्स हैं उसका कैपिटल वैल्यू कितना है firm and the net worth of the firm, और फर्म का पूरा नेटवर्थ कितना है, बताऊंगा ये नेटवर्थ क्या होता है। Net worth of the firm is treated as the value of hidden goodwill. अगर इन दोनों के बीच का जो हमारा डिफरेंस होगा वही GOODWILL होगा, यानी कि फर्म के पूंजी, पूंजीकृत मूल्य, फर्म के पूंजीकृत मूल्य और फर्म के निवल मूल्य के बीच अंतर को छिपे ख्याति के मूल्य के रूप में माना जाता है। अब ये कैपिटलाइज्ड वैल्यू क्या होता है और नेटवर्थ क्या होता है, इसको समझते हैं भैया। फिर मैं आपको बताता हूँ इस फॉर्मूले के मदद से समझो। देखो ये जो फॉर्मूला दिया इसके मदद से समझना, तभी तुम पता लगा पाओगे, राइट, तभी तुम पता लगा पाओगे। अच्छा पूरी तरीके से नहीं दिख रहा है, ओके अब दिखेगा, ठीक है, चलो अब दिख रहा है ना, चलो अब दिखेगा। चलो वैल्यू ऑफ GOODWILL क्या होता है, एक value of goodwill in the sense capitalised value और नेटवर्थ का डिफरेंस। अभी capitalised value of the firm क्या होता है, capitalised value of the firm क्या होता है, तो मैंने बोला capitalised value of the firm जो होता है, जो पार्टनर आ रहा है, कैपिटल ऑफ न्यू पार्टनर, नया पार्टनर आ रहा है उसका capital into reciprocal of his share. Reciprocal of his share का क्या मतलब होता है, यानी कि वो कितने शेयर के लिए आ रहा है, वो कितने शेयर के लिए आ रहा है, ठीक है। थोड़ा सा चमकता है ना तो दिखता नहीं है सही से। नेटवर्थ टोटल कैपिटल क्या होता है, देखो नेटवर्थ क्या होता है, नेटवर्थ टोटल कैपिटल और उसके बाद total capital, total capital in the sense जो नया वाला पार्टनर है उसका भी total capital including the new partner, new partners capital account, right, including new partners capital, यानी कि नए वाले पार्टनर्स का कैपिटल उसमें जुड़ा हुआ है, राइट, प्लस रिजर्व, रिजर्व भी होगा, रिजर्व यानी कि जितने भी हमारे एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट एंड रिजर्व्स हैं जो कि अभी अनडिस्ट्रीब्यूटेड है वो भी, राइट। ख्याति का मूल्य फर्म की पूंजी मूल्य माइनस नेटवर्थ, फर्म का पूंजीकृत मूल्य क्या होता है, नए साझेदार की पूंजी इंटू उसके शेयर का व्युत्क्रम। नेटवर्थ क्या होता है, कुल पूंजी नए साझेदार की पूंजी के सहित प्लस रिजर्व और ये जो भी हमारे एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट है, ठीक है। अब इसको एक एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। देखो यहाँ पर एक एग्जाम्पल दिया है, क्या दिया भैया कि M and N are two partners in a firm. M और एन दो पार्टनर हैं, कितने, एम और जो टू पार्टनर है वो कौन कौन है, जो टू पार्टनर है वो कौन कौन है, टू पार्टनर हैं भैया, कौन कौन से हमारे एम और एम एंड एन है, पार्टनर है, ठीक है, एम और एन है, ठीक है। और कैपिटल बैलेंस, और इनका जो कैपिटल है, इनका कितना कैपिटल है, एक लाख साठ हजार एम का कैपिटल है, एक लाख साठ हजार एम का कैपिटल है, और एन का कितना कैपिटल है, दो लाख बीस हजार, दो लाख बीस हजार हमारा एन का कैपिटल है। एम का कैपिटल एक लाख साठ हजार, ठीक है, और एन का कैपिटल दो लाख, दो लाख बीस हजार respectively. The firm had a general reserve, और हमारे पास फर्म के पास जनरल रिजर्व भी है, फर्म के पास फर्म्स जनरल रिजर्व कितना है, फर्म्स जनरल रिजर्व कितना है, साठ हजार का है, सॉरी चालीस हजार का है।
चालीस हजार का क्या है हमारे पास, जनरल रिजर्व है। दे एडमिटेड पी, पी को इन्होंने एडमिट किया, क्या भैया भैया इन्होंने पी को एडमिट किया, पी को एडमिट किया इनटू द फर्म फॉर, और ये कितने पार्ट के लिए आ रहे हैं भैया, वन बाई फोर के लिए आ रहे हैं, वन बाई फोर्थ पार्ट के लिए आ रहे हैं, ठीक है, share of profit. He brings capital, और वो अपना कैपिटल के लिए कितना लेकर के आ रहे हैं, कैपिटल के लिए कितना लेकर के आ रहे हैं, तो मैंने बोला सर कैपिटल के लिए एक लाख अस्सी हजार निकाल रहे हैं, एक हजार, एक लाख अस्सी हजार, राइट, एक लाख अस्सी हजार। Calculate the new firm's goodwill and the, चलो अपने को GOODWILL कैलकुलेट करना है, ये अपने को पता चल गया, ये अपने को पता चल गया। इसको अच्छे से समराइज वे में फिर से लिख देता हूं, इसको अच्छे से समराइज वे में फिर से लिख देता हूं, ठीक है। चलो तो दोस्तों यहाँ पर मैंने लिख दिया, देखो एम्स का कैपिटल एक लाख साठ हजार है, एन का कैपिटल दो लाख बीस हजार, रिजर्व हमारे पास चालीस हजार है। जो नया वाला क्या है, नया पार्टनर्स का जो कैपिटल एक लाख अस्सी हजार है और ये एक one by one by four share के लिए आ रहा है। तो अपने को पता है कि जो GOODWILL होता है वो GOODWILL क्या होता है, capitalise value of the firm minus net worth. तो सबसे पहले कैपिटलाइज वैल्यू निकालना होगा, तो अपने को कैपिटलाइज वैल्यू कैसे निकलेगा, तो आपको फॉर्मूला याद होगा कि जो नए पार्टनर्स का कैपिटल होता है उसके शेयर से मल्टीप्लाई करता है व्युत्क्रम से। व्युत्क्रम मतलब होता है, रिसिप्रोकल का मतलब होता है इसका उल्टा करके, इसका उल्टा करके, इसका उल्टा करके। तो मैंने बोला सर चलो निकालते हैं अपना कैपिटलाइज वैल्यू। तो यहाँ से अपने को कैपिटलाइज वैल्यू निकल जाएगा एक लाख अस्सी हजार इंटू, तो वन बाई फोर है ना, तो अगर इसका व्युत्क्रम यानी कि रिसिप्रोकल करेंगे तो इसका उल्टा हो जाएगा, यानी कि फोर बाई वन हो जाएगा। तो जब फोर बाई वन करेंगे तो सेवन लाख ट्वेंटी थाउजेंड हो जाएगा, यानी कि जब 18 को 4 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 72 और से, मतलब फिर बाकी का जीरो को जीरो फोर जीरो उतार देंगे तो सेवन लाख ट्वेंटी थाउजेंड। और आपको पता है तो जो हमारा नेटवर्थ होगा, नेटवर्थ क्या होगा, ओल्ड पार्टनर्स का कैपिटल प्लस न्यू पार्टनर्स का कैपिटल प्लस रिजर्व। तो मैंने बोला सर ओल्ड पार्टनर्स कैपिटल देखो चालीस हजार, एक लाख, एक लाख साठ हजार टोटल कितना हुआ, चालीस हजार, एक लाख साठ हजार, दो लाख, दो लाख, दो लाख बीस हजार कितना हुआ, चार लाख बीस हजार। तो मैंने क्या किया, सात लाख बीस हजार में से, सात लाख बीस हजार में से मैंने माइनस कर दिया, सॉरी सात लाख बीस हजार में से मैंने माइनस कर दिया एक आ, कितना हमारा नेटवर्थ कितना था, आ, एक लाख चालीस, हमारा हो गया चालीस, एक लाख चालीस हजार, और ये हमारा था चार लाख बीस हजार था ना, सॉरी चार लाख बीस हजार था, हाँ चार लाख बीस हजार था। और इस नए वाले पार्टनर्स का कैपिटल एक लाख अस्सी हजार, एक लाख अस्सी हजार के जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, जीरो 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 आठ दो दस चार एक पाँच एक छः, छः लाख हो जाएगा, राइट। टोटल छह लाख होगा ना, क्योंकि हमारा जो नेटवर्थ होता है क्या होता है, ओल्ड पार्टनर्स का कैपिटल प्लस न्यू पार्टनर्स का कैपिटल, जो नया वाला पार्टनर आ रहा है और प्लस रिजर्व। तो मैंने एक लाख साठ हजार प्लस चालीस हजार दो लाख, दो लाख, दो लाख में हमने दो लाख बीस हजार जोड़ा तो चार लाख बीस हजार, चार लाख बीस हजार में एक लाख अस्सी हजार जोड़ा तो छह लाख हो गया हमारा। तो अब इस सात लाख बीस हजार में से जब मैं छह लाख माइनस करूंगा, जब छह लाख माइनस करूंगा तो मेरे पास कितना आ जाएगा, देखो एक लाख बीस हजार।
एक लाख बीस हजार। और यही हमारे फर्म की क्या हो जाएगी, GOODWILL। और ये बहुत इजी हो, इजी होता है और इसी वे में आपको क्वेश्चन पूछता भी है, इसी वे में आपको क्वेश्चन पूछता भी है, ज्यादा हार्ड ये नहीं है। आई होप आपको समझ में आया होगा। बस आपको ये फॉर्मूला पता होना चाहिए, आपको ये फॉर्मूला पता होगा तो आप इस किसी भी तरीके से कर लोगे। देखो ना यहाँ पे अब मतलब उसी वैल्यू को ना अब यहाँ पे फॉर्मूले पे पुटअप करके रखता हूं मैं उसी वैल्यू पे। तो हमारा जो capitalise value of the firm जो था, पहले सबसे पहले capitalise value of the firm क्या था, तो हमारा जो नया वाला पार्टनर था उसकी वैल्यू कितनी थी, एक लाख अस्सी हजार थी ना, यही है। चलो आई थिंक आपको पता चल गया होगा। तो बस आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आई होप आपको समझ में आया होगा। अगर समझ में आया होगा तो लाइक करिएगा और दोस्तों के साथ शेयर भी करिएगा। और अगर आपको किसी भी सेंट्रल यूनिवर्सिटी की तैयारी करनी है, CUET के लिए प्रिपेयर करना है, तो आप हमारा बैच भी ज्वाइन कर सकते हो। बैच ज्वाइन करने के लिए बेसिकली आपको कुछ नहीं करना होगा, आपको Commerce Nation ऐप डाउनलोड करना होगा। और अगर ज़्यादा जानकारी चाहिए हो तो आप इस नंबर पर फोन कर सकते हो। आप ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन माध्यम से किसी भी तरीके से कर सकते हो। मिलेंगे नेक्स्ट वाले वीडियो में। टेक केयर, बाय बाय।